नमस्कार नमस्कार स्रेवान नमस्कार तोक सक्सेना साप का और देवेंदर जी जोशी का दोनों का मैं अब इवादन करता हूं इसलिए भी कि आपने जो टोक में ये लोकल मंच था उसका अखिल भारती स्वरूप अब हो गया है आपके प्रयासों से ये बहुत अच्छी बात एद जैसे बुद्धी दोके लोगों के सहयोक सही बन पड़ा जै कि हम तो क्या कर सकते हैं अधे शुछ है नहीं ऑजन जोद्गा थेरा और जैंन शरुपर मंच तो ये नमस्कर पीदसाथिन हो और नमस्कार दोस्को सरोकार नामस्कार जिसकी सदा कोशिश रही है कि वह ऐसे मुद्दों पर सम्वाद इस्थापित करें और ऐसे लोगों के साथ करें जो निस्पक्ष बाउस से उस पर अपनी गाय या अपने बात अपने विचार साजा कर सकें एक निस्पक्ष प्लेटफॉर्म उसी शंगला में जब सारे पूरे विश्व में है कि यही प्रयास किया जा रहा है कि हिंसा के ने ने प्तिमान स्थाफिकां हमें हिंसा का फेली दिखाई देता है उसका रूप बदल बदल के सामने आ रहा है चाहें युद्धि की भूमी का दिखाई देती है या पूरी मानत्ता को लेकर उस पर अंगरित तरीकों से प्रहार है उस पर दवाव है तो ऐसी इस्थिती में गांधी को याद किया जाना बहुत प्रसांगित लगए और जहां तक मेरी अल्प जानकारी है कि गांधी की जो अपने सत्य के प्यति निस्था नहीं उनके संपूर्ण जीवन में उस पर बात्चित की जाए क्योंकि गांधी इश्वर की परिकल्पना से पहले भी अगर बात करते हैं तो कहते हैं उनके लिए सत्य ही इश्वर है अब गांधी का सत्य क्या है इस बात पर थोड़ा विचार विमश करने के लिए मैं आज इस मंच ने प्रफेसर राजन गर्ग साब को मंत्रित किया है उनका सयोग चाहा है इस पर विचार अपन करें कि गांधी का सत्य के प्रती जो निस्था रही उस निस्था को हम किस तरह से उनके सत्य को पहचानते हुए उनकी जीवन्शहली को समझते हुए उस पर हम विमश कर रहें जी आपने जो इसका विशे लिया है उसमें तो गांधी जी का संपूर्ण जीवन और उनका जीवन दर्शन आ गया है इसलिए ये बहुत ही गहरा प्रश्न है गांधी जी ने अपनी आत्मकथा का जो शीर्शक रखा है टाइटल माई एक्सपरिमेंट्स विद ट्रूथ और सच्मूच में ही उनका पूरा जीवन सत्य को जानने का ही था जैसा आपने अभी बताया कि गांधी के लिए सत्य ही इश्वर है सत्य ही इश्वर था इश्वर सत्य नहीं है वो कहते हैं उन्होंने कई बार कहा कि इश्वर सत्य है या नहीं है मुझे नहीं पता, मैं उन फिलोसोफीज में नहीं जाता, लेकिन मेरे लिए तो जो सत्य मुझे सत्य लगता है, वही ईश्वर है, और एक्स्पेरिमेंट इसलिए उन्होंने किये, कि गांधी कोई इस तरह के व्यक्ति नहीं थे, कि एक बार जो उनको सत्य समझ में आ गया, उसके चि है कि सत्य की खोज भी अनवरत होती रहनी चाहिए, गांधी जी ने जीवन भर्व, देखा जाए तो हर क्षेत्र में सत्य की ही खोज की है, और कुछ किया है नहीं, और जो सत्य उनको प्राप्त होता रहा, उस पर उन्होंने कोई समझोता नहीं किया, और इसलिए, जैसे महा कि आगे आने वाली पीडियों मुश्किल से ये विश्वास करेगी, कि हार्ड मास का बना हुआ एक ऐसा व्यक्ति इस धर्थी पर कभी चला था, ये आगे आने वाली पीडियों को विश्वास में नहीं आएगा. एक ऐसा विक्ति जो बिना रुके और बिना ठके और बिना डरे और बिना किसी स्वार्थ के बिना किसी को खुश किये और बिना किसी को नाराज किये अपने पत पर चलता रहा और अपने मृत्यु के अंतिम ख्षण तक जिसने सत्य की खोज जारी रखी उस व्यक्ति को गांधी कहते हैं गादे जी ये कहते थे कि किसी को प्रसंद करने के लिए या किसी को नाराज करने के लिए अगर हम कोई कारिक करते हैं तो वो हिन्सा का यह है अहिंसा तो वही है जो सत्य पर आधारित हो और गांध ही एक ऐसा युग पुरुष अमारे सामने आता है कि ने तो किसी देवी देवता को ने किसी मसीहा को उसने कभी पूजा, पाठ, यग्य, प्रार्तना कुछ नहीं की उसने किवल सत्य की आराधना की और इसी लिए इसी लिए गांधी का आतंबल इतना जबर्दस था कि भारत पाकिस्तान का जो विवाजन हुआ, तो जो दोनों तरफ से हिंसा होती रही, अब वो हिंसा इस तरह की थी कि घर घर और महले महले में थी, ऐसी हिंसा को सेना रोक नहीं सकती, किस किस के घर जाएगी, तो डेनिस डॉल्टन कहते हैं कि भारत और पाकिस्तान में जो विवाजन के समय हिंसा हुई, हर महले में, हर घर में, उसको सारे संसार की सेनाए भी रोक नहीं सकती थी, एक व्यक्ति ने, गांधी ने अपना बलिदान दे करके उस हिंसा को रोक दिया, उसी तरह नोवाखाली जब गए गांधी, तो उसमें उनके रास्ते में बहुत रुकावटें डाली गई, लोग उनको नोवाखाली में घुसने नहीं देना चारे थे, वहां हिंदू-मुस्लिम दंगे चल रहे थे, उनके रास्ते में मलमूत्र उपर से छतों पर से डाले गए, जिन पुलों को पार करके उनको जाना था, उन पुलों को तोड़ दिया गया, और गांधी किचड में चले, लेकिन चलते गए, और उपर से पत्थर पैके गए, सब कुछ हुआ, लेकिन गांधी चलते गए, और अकेले-अकेले नौवाखाली में, वो उन्होंने 200 किल में गए, उन पर कई जगे शारीरिक हमले हुए, और अंत में ये हुआ, कि वहां के लोग जो हिंसा पर उतारी थे, उनका मन, उनका अंतर्मन, इस तरह से बदला कि उन्होंने अपने हत्यार फैक दिये, गांधी के सामने आ करके, और हिंसा समाप्त हो गई, और वहां से फिर वह बिहार के उनके जाने की योजना बनी, तो इस प्रकार से ये सब काम तब होता है, जब आत्म बल हो, अब कई लोग पूसते हैं, बात करते हैं कि गांधी जी का जीवन दर्शन क्या था, आइडियोलोजिक क्या थी, तो मुझे तो गांधी जी का कथन याद आता है, वो क करते थे कि मेरा तो कोई जीवन दर्शन है नहीं, मैंने कोई अपना दर्शन नहीं बनाया, मेरी कोई आइडियोलोजी भी नहीं है, मैंने अपना जीवन आपके सामने जिया है, उसमें गुप्त बात कुछ भी नहीं है, सब आपके सामने है, उसमें आगर आपको कोई चीज अच्छी लगती हो तो आप उसको अपनाने का प्रयास करें और जो बुरी लगती हो उसको आप छोड़ दें यही मेरा जीवंदर्शन है तो अन्य था मेरे दिमाग से में सोचता हूँ गांदी जैसे वो काहनः आथी है ने कि चार पांच अंधे लोग थे एक हाती के साभने उनसे का गया कि हाती का वर्णं करो तो जिसने हाती की सूण़ पकड़ी उसने का कि हाती अजगर जैसा होता है पूछ पकड़ी तो रसी या सांप जैसा होता है, और पैर पकड़े टटोल के देखा, तो वह हाती खम्मे जैसा होता है, तो होता क्या है कि गांधी के जिस पक्ष को कोई व्यक्ति अकेले अकेले उसी पक्ष को देखना चाहे, तो गांधी को नहीं समझ सकता, तो इसलिए गा गांधी को समझने के लिए उनके जीवन को समझना पड़ेगा। तो गांधी जी बारति है जो आमरा उस समय उन्नीश्वी और बिश्वी सदी में जो पुनर जागरण हो रहा था ये देश पर तेसरा पुनर जागरण था, पहला गोतम मुद्ध के जमाने में दूसरा कबीश, नानक ददू, देयाल के जमाने में, और तीसरा इव बिटिस टा तो इसमें न केवल गांदी, बलकि उनकी पीड़ी के सभी लोग, चाहे वो महादेव गोविंद रानाडे हों, दादा बाई नारोजी हों, फिरोशा मेता, सुरेंदनात बेनर जी, गोपाल कृष्ण गोखले, बाल गंगा दर तिलक, लाला लास पत्राय, अना एमेन रॉय, व और अमबेडकर फाहब, ये सभी लोग, ये स्वतंतरता के सेनानी ही नहीं थे, इनको केवल स्वतंतरता के सेनानी बताना, इनको छोटा करना है, ये भारतिय समाज को सदियों की नीद से जगा रहे थे, और ये भारतिय समाज को ये बताना चाहते थे लोगों को, कि हमारे अ खराबियां, विक्रतियां, बुराईयां आ गई हैं, जिसके कारण हमारी दुर्दशा है, स्वतंत्रता प्राप्ति तो इनका कोई बहुत गौण और बहुत छोटा सा कोई लक्षरा होगा, बाकि मुख्य रूप से इनका लक्षी ये था, और इसलिए उस पीड़ी में भारत म महापुरुष पैदा हुए, जो जैसा मैंने नाम लिया, इस तरह की एक पीड़ी कहीं हमको दिखाई नहीं देती, किसी भी देश में, इतने छोटे से समय में, तो गांधिवाद पर पुस्तकें पढ़कर हम गांधी को नहीं समझ सकते, एक मादेव भाई देशाई की डाइ मेरी है, जो गांधी के प्राइवेट सेकर्टरी थे, उन्होंने 22 वल्यूम में 22 वर्षों का गांधी का जीवन लिखा है, रोज का देनिक जीवन, क्या-क्या किस, और वो चाहिए गांधी ट्रेन में हो या किसी जेल में बेठे हो, सब जगे वो गांधी जी का वरणन कर रह तो वो मादेव भाई लिखाई की डायरी उनके जीवन को बताती है, उनकी आइडियोलोजी को नहीं बताती है, तो उसको पढ़ने से मुझे गांधी जी का जीवन ऐसा समझ में आया, मैं समझता हूँ कि ने तो इतिहास में, ने किसी महाकाव्य में, ऐसा महान व्यक्ति कभ आया होगा, जैसे गांधी जी थे, तो अब गांधी जी के बारे में, उनके जीवन को ही अगर समझा जाए, तो बहुत कुछ समझ में आता है, और उनके सत्य का प्रियोग भी तभी समझ में आता है, जब हम उनके जीवन को समझे, आनने था तो हम केवल आइडियोलोजी की करांगे तो कभी तो हम कहेंगे कुटी रुद्धियो रूस्टि ड depende को मानते थे कभी और कभेंगे समाजवादी थे तो इससे हम गांधी को नहीं समझ सकते हैं, गांधी के जीवन को समझना पड़ेगा, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि गांधी एक दुनिया के सबसे बड़े क्रांतिकारी थे, क्योंकि अन्य जिनको हम क्रांतिकारी मानते हैं, माली जी जैसे मार्क्स है, लेनिन है, माउच सितुंग है, या अबराम लिंकन है, या बहापुरुष जो भी रूसो है, फ्रेंच रिवल्यूशन के, इन लोगों ने जीवन के किसी पक्ष को लिया, ये लोग केवल व्यवस्था परिवर्तन चाहते थे, जबकि गांधी मनुष्य जाती का रिदे परिवर्तन, अंतर्मन परिवर्तन, तो इसलिए गांधी की करांथी बहुत बड़ी करांथी है, और उन्होंने, मतलब मैं तो उनको सबसे बड़ा करांथी कारी मानता हूँ, उनका जो है, कि जैसे एक चीज से दूसरी चीज जुड़ी हुई है, अब हम कहे देते हैं कि साब गांधी बड़ी मशिनों के खिलाब थे, क्यों थे, क्योंकि जहाँ हैवी इंडस्ट्री होगी, वहाँ कैपिटलिजम भी होगा, और जहां पुझी और कैपिटल का राज्य होगा, तो हमारा राज्य और पुझी वाद दोनों जुड़ जाएंगे, और राज्जी बहुत शक्तिशाली हो जाएगा और नागरिक बहुत कमजोर हो जाएगे नागरिक की प्रभुसत्ता तभी बनी रह सकती है जबकि वो सरकार से स्वतंत्र हो, इंडिपेंडेंट हो, सरकार पर निर्भर नहीं हो जो अपना सामान खुद बनाता हो अपना जिसका गाउं जो है उसमें सारी आवशक्ता की चीजें मिल जाती हो और उस कच्चे माल से वो अपने हातों से काम कर रहा है तो वो किसी दूसरे का मुखा पेक्षी, दूसरे का निर्भर नहीं होगा और वो स्वतंत्र होगा और कोई भी सरकार इतनी बल्शाली नहीं होती कि उसको वो दबा सके क्योंकि हर इंडिविजवल आत्म निर्भर है तो आसा प्रेशन लखना चाहरा थी कि गांधी के जो श्रम साधना है जारे रिक श्रम की बात जी हाँ तो शारे रिक श्रम पर ही बात करते हैं गांधी जी कि सब्सक्राइब के प्रति निस्थाओं के सब्सक्राइब कैसे सांप पास इसमें परस्पर रख कर देखा जाए कि उनकी श्रम की जो साधना रहे कि वो वो सब्सक्राइब तो वो सब्सक्राइब के प्रति जोंकी निस्थाओं के उसको क्या सब्सक्राइब कैसे करने जी या नहीं कर पाने जाए शारे रिक श्रम और सब्सक्राइब मैं क्या सम्मंद था गांदी जी के लिए यह आपने पूछा था ना तो मैं दक्षण एफ्रिका में ही गांदी जी का जो जीवन रहा क्योंकि दक्षण एफ्रिका में भी वो बाइस साल रहे आप से छोटा सब्सक्राइब कि गांदी जी की सारे रिक श्रम साधना जो है उसको हम गांदी जी के सत्य के प्रतीजों निस्था रही जीवन में इनमें आपस में कोई सह सम्मन तलाश सकते हैं जी हाँ उनका उनका सारे जो उनकी क्रिया के लाप है वो अधमें सत्ति की तरफ ही जाते हैं सत्ति की खोज़गी तरफ ही जाते हैं मैं आप बताओं कि गांदी जी दक्षिने अफरीका में भी वो बाइस साल रहे और लगबग उनके जीवन का आधा समय जो है वो दक्षिने अफरीका में भीता तो वहां के उनके जीवन के बारे में मैं आपको बताओं बहुत संग्षेप में शारिरिक स्रम के बारे में कि दक्षिन एफरिका में भी उन्होंने आस्रम खोला था, फिनिक्स आस्रम था, और भी एक आस्रम था, तो ये आस्रम में 60-70 परिवार रहते थे, गांदी जी को एक लकड़ी की अलमारी बनानी थी पुस्तके रखने के लिए, अब आस्रम की बात है कि गांदी जी एक बहुत अच्छे कारपेंटर भी थे, वैसे वह बहुत अच्छे मोची भी थे, बहुत अच्छे जूते चपल बनाते थे, बहुत अच्छे कुमार भी थे, घड़ा मटका बनाना जानते थे, बहुत अच्छे वह तेल निकालने वाले तेली भी थे और बहुत अच्छे जुलाहे वस्त्र बुनने वाले भी थे और रफूगर भी बहुत अच्छे थे कपड़ों का रफू ऐसा करते थे कि जैसे ओरीजनल कपड़ा हो तो यह सारी बाते हैं लेकिन मैं आपको बताऊं कि आलमारी बनानी थी और तो गांदीजे ने कारपेंटर की क्या जरूरत है तो सुबह आठ वजे से काम शुरू किया और शाम को साथ वजे तक उन्होंने आठ फुट उची लकड़ी के अलमारी बना करके तयार कर दी बस केवल हतोड़े और कीलों की साहिता से और जो भी ओजार होते हैं अब इससे आप हम अंदाजा ल आश्रम था उससे मुख्य सड़क की दूरी थी लगबग आदा पॉन किलो मेटर बीच में कच्छा रास्ता था गांदी जी और उनके आश्रम वासियों ने अपने खुद शारिरिक परिश्रम से वो एक किलो मेटर की सड़क पक्की बना दी खुद काम करके ऐसा नहीं कि गा कि लोग काम कर रहे हैं और जब वो बैरिश्टर थे तो बैरिश्टर थे तो सबेरे चार बजे उठकर के तो आठा पीच थे थे हाथ की चक्की पर और अपनी हजामत खुद बनाते थे अपने कपड़े दोना और उन पर इस्तरी करना और फिर वो जो मल्मूतर वहां वो वो इस्टम नहीं था नालियों का तो वरतनों में करते थे तो वो उठा के फैंकना और कोई महमान आ गया तो उसका पैंकना और फिर सारे काम करके छह मेल यारी दस किलोमेटर दूर अदालत थी जहां वो यह थे मैजिस्टर थे तो 6 मील यानि 10 किलो मेटर पैदल जाते थे और टाइम पे पहुंसते थे इसके अलावा गांदी जी अपना अख़वार निकालती थे डक्षिन एफरिका में तो उस जमाने में जमाने में समवाद दाता वगरा तो बहुत कम थे तो सारे अधिकांश अख़वार की जो खबरें है वो गांदी जी खुद आप से लिखते थे उनको टाइब करते थे फिर उनको कंपोज करते थे अब उस जमाने की जो प्रेस थी उसमें चोट चोटे अकशर वख करते थे जिसको वो फिट करते थे वो टाइप कर और फिर हाथ से वो गुमा करके वो मशीन यो चलाई जाती थी, तब कोई चीज छापी जाती थी, तो इतना काम वो अख़वार के लिए खुद करते थे, इसके अलावा क्यों कि वो जी, इसके अलावा वो अपने कपड़े भी खुद सूथ कात करके और उनको बुनते भी थे, तो वो काम कहीं फट गया तो रफू करते थे, आसरम के दूसरे लोगों का भी रफू कर देते थे, कुए से पानी खीज के लाते थे, और जो भारी गारियां आती थी सामान की, उनका सामान उतारना और उसपर दूसरा सामान लादना, ये काम भी करते थे, यहां तक की आस्रम में तेल निकालने की एक जिसको हम गानी गानी कहते हैं वो गानी भी थी तो उस पर भी वो कभी कभी काम करते थे तो इतने सारे काम वो घर पे करके और फिर वो कोर्ट में जाते थे तो यह चीज समझने की है इसके अलावा एफरिका की जेलों में जब वो कैदी होते थे क्योंकि कई बार एफरिका में भी उनको जेल जाना पड़ा तो वहां कैदियों को जो काम दे दिया जाता है जैसे जमीन खोदने का काम दे दिया तो दिन भर जो जितनी जबीन खोदनी है अलोटमेंट हो गया वो उन्होंने खोदी और फिर वो कहते थे दूसरे कैदियों को कि वही अगर तुम्हारा काम पूरा नहीं हुआ हो तो मैं हेल्प कर सकता हूं तो वो एक्स्ट्रा काम भी कर लेते थे ज्वेल की दीवारों के पुताई जब होती थी तो कैदियों की पुताई करते थे तो गांदी जी ने पुताई का काम भी वहां किया और आस्रम से चालीस मील दूर जो बड़ा शहर था जहां ये सामान लेने जाती थे तो अक्सर तो पैदली जाती थे सुबह चार बजे रवना हो गए और चालीस मील चले गए और सामान खरीद लिया और अपने कंदे पे लाद के आस्रम आ गए तो असी मील रोज़ना चलना तो ये वैसे तो मुझे विश्वास बड़ा शक हुआ कि ये बात क्या है असी मील कैसे लेकिन मुझे द्यान है कि मेरे जो दादा है वो भी आप हमारे गाहों से जैपूर आते थे पचास किलो मेटर गी बेचने के लिए और चांदपोल बाजार में गी बेच करके शाम को र तो पचास और पचास सो किलो मेटर हो पैदल तो फिर मैंने सोचा कि गांदी जी जरूर असी मील जा सकते होंगे उसी तरह से जब फरस्ट वर्ड वार में युद्ध हुआ वहां बोर बोर युद्ध तो वहां गाहिलों को लड़ाई के मैदान से इस्ट्रेचर पर लेटा क करके होस्पिटल ले जाना जो 40 किलो मेटर दूर था और वहां होस्पिटल में एड्मिट कराना ये काम गांदी जी ने स्वैम सेवक की रूप में किया था तो इस प्रकार से एक बार क्या हुआ कि वहां पर भी इन्होंने खादी का प्रियोक शुरू कर दिया था दक्षिन तो ओरतों की जो साड़ियां खा दीकी है वो बड़ी भारी होती थी कुछ तो गांदी जी को तो कुछ कहती नहीं थी आस्रम की ओरते हैं लेकिन वो कहती रहती थी कि हमको तो बड़ी भारी साड़ी पहती ही पड़ती है इसको दोएंक ऐसे तो हुआ क्या कि एक दिन जब करके तो उन्होंने देखा कि सभी ओरतों की जो साड़ियां है वो धुल करके और सूख रही हैं अब मालूम हुआ कि महत्मा गांदी पता नहीं रात को कब उठकर के और पास में तीन-चार किलोमेटर दूर कोई तालाब था वहां ले गए और उन साड़ियों को धो करके लाए और उनको सुखा भी दिया और उन महिलाओं को पता भी नहीं चला तो महिला बड़ी शर्मिंदा हुई अफरिका की जेलों में जब गांदी जी कैद में होते थे तो एक काम वो करते थे हजामत बहुत अच्छी बनाते थे गांदी जी बहुत अच्छे बारवर थे तो सबकी हजामत कैदियों की गांदी जी बनाये करते थे आप देखिए आप उनकी उनके जीवन को देखेए शारिरिक स्रम को देखिए और एक बहर क्या हुआ कि वहाँ भारतिय भी बहुत है अफरीका में तो तो वहाँ वो एक नाई ने किसी दलित कैदी की हजामत बनाने से मना कर दिया तो गानी जी ने नाई का जीवन भर के लिए त्याग कर दिया और कभी भी हजामत नाई से नहीं बनवाई अपनी हजामत सिर्की हो चाए डाड़ी मुझ हो वो खुद बनाते थे हुआ क्या यह मैं आपको 1915-16 की बात बता रहा हूं राज कोट में प्लेग फैला और हजर लोग बर गए छूत की बीमारी लेकिन हमारे यह बारत में जरा सफाई पर बहुत कम ध्यान दिया जाता है तो राज कोट में संडास की सफाई पहले कच्ची संडास होती थी तो वो काम गांदी जी ने स्वयम उस काम को किया गांदी जी ने राज कोट में सफाई का काम टोईलेट की सफाई का काम वहां अपने स्वयम और अपने साथियों के साथ किया और लोग उनको मजाक में कहने लगे कि गांदी जी तो भंगी शिरोमणी हैं तो गांदी जी अपने आपको बड़े गरु से ये मानते थे कि मैं ये जो काम है बहुत कठिन काम है और किसी एक जाती पर आपने हजारों साल से लाद रखा है तो गांदी जी उस काम को भी करते थे एक बार एक कॉलेज में चात्रों गांदी जी करे थे कि विक्टोरिया क्रोस का वार्ड जीतना असान है लेकिन टोईलेट की सफाई बड़ी मुश्किल है ये काम भी वो करते थे और एक बार उनसे किसी समवाद दाता ने पूछा कि अगर आपको एक दिन के लिए भारत का समराट बना दिया जाए तो क्या करोगे तो उन्होंने का कि मैं आसपास जो हरीजन बसती है वहाँ की सफाई करूँगा तो उसने पिर पूछा दुबारा कि अगर दो दिन तो उन्हें का दूसरे दिन रिवाई करूँगा सफाई पर गांदी जी का इतना जोड था और भारतियों की जो आदत है गंद की पहलाना की उससे उनको इतना बड़ा दुख था कि वो इस पर सबसे ज़्यादा जोड देते थे और गांदी जी जब लिखते थे तो चाहे जहाज में बैठे हों चाहे ट्रेन में बैठे हों और दाएं हाथ से भी लिखते थे और बाएं हाथ से भी लिखते थे मैंने उनकी राइटिंग देखी है दाएं की और बाएं की दोनों हाथों से लिखते थे और प्रेस में ले जाते थे कंपोज करते थे और हाथ से वो चला करके प्रेस से वो छापते थे पुरानी जो प्रेस होती थी इतना अधिक शारिरिक स्रम मैं ताजुब में पड़ गया कि कोई विक्टिक कर सकता है क्या इतना काम गां दीज़रे शारिक स्रमर और ये किसलिए कि जैसे हमारे सकसेना साब ने पूछा कि भई इसका सत्यनिस्ठा से तो वो सत्य के ही प्रियोग करने के लिए ये कर रहे थे कि क्या एक नागरिक, आत्म निर्भर, साधा जीवन जीतते हुए, अगर वो आत्म निर्भर है, तो क्या वो सरकार से स्वतंत नहीं होगा, वो सरकार की कोई परवा नहीं करेगा, रूलिंग पार्टी की परवा नहीं करेगा, वो स्वतंत रह, वो प्रवता संपन है, तो गां राजजी में पुलिस है, फोज है, और सरकार कानून मनवाती है, और राजजी अपने आपको सर्व प्रभुता संपन्द बताता है, गांदी जी कहते थे, सर्व प्रभुता संपन्द राजजी हो कैसे सकता है, हिंसा से होता है, तो पूर्ण स्वतंत्रता तब थी, ऐसा नहीं भारत के लिए हो कहते थे, कि अंग्रेजों के चले जाने से हम स्वतंत्र नही औह जाएंगे, कुछ भे नहीं होंगे,। हम स्वतंत्र तब होंगे जब सरकार या राज्य हो ही नहीं और हम हर नागरिक प्रभुता संपन हो तो यह आपने जो सत्य निस्ठा और स्रम के बारे में जो बात बता ही वो जो तोड़ा सा यह उदारन याद आ गए तो इसलिए मैंने आपको बता ही और उनके जो धार्मिक विचार हैं तो कभी किसी ने नहीं देखा इनकी पत्रगाड़ता को लेकर जो इनकी सोच रही इस प्रसंग में कैसे समझा जा सकता है तो हाँ गादी जी ने पत्र चलाए बारत में भी पत्रकार्टा को हाँ पत्त्रकारिता जन जागरण का जो यांग्य है जन जागरण का जो महान यग्य है उसमें पत्रकारिता का भी बहुत बड़ा हात है और भारत की स्वतंतरता के जो अंदोलन थे उसमें पत्रकारिता का बहुत बड़ा योगदान है तो गांदी जी ने जैसे यंग इंडिया और हरी जन पत्र चलाए तो अब वो उनके विचार बड़े क्रांतिकारी होते थे और हर विशे पर वो अपने बात लिखते थे और किसी भी दुनिया में किसी भी सरकार और सत्ता की परवा नहीं करते थे और जो बात सत्य होती थी वो करते थे तो यह उनकी पत्रकारिता भी सत्य के उपर ही एक प्रयोग था और इसी लिए जनता का जागरण करना है, नागरिक बंधों का नागरिक शिक्षन करना है, तो पत्रकारिता का उसमें बहुत बड़ा हाथ है। सत्य के लिए ही पत्रकारिता उनकी चली, अन्य था, उनका तो जो सत्य था, वो तो जीवन में व्याप्त था, ना किसी मंदिर में गए, ना पूजा पाठ किया, बल्कि एक बार किया। सत्य के लिए पत्रकारिता है, वो गांदी जी ये मानते थे, कई बार ऐसी बात आई, लोगों ने का गांदी जी, बापू जी आपने पहले तो ये कहा था, और आज आप ये बात कह रहे हैं, तो गांदी जी ने कहा कि मेरी बाद वाली बात को मानो, क्योंकि आद्वी निरंतर कुछ न कुछ सीखता जाता है, तो हो सकता है, पहले मेरी दृष्टे में कोई चीज नहीं आई हो, और आज वो मुझे दिखाई दिया हो, तो बाद वाली जो बात है, वो मान नहीं होगी. एक बार कस्तूर बार जगनात पुरी मंदिर में दर्सन करने चली गई, तो गांदी जी ने, कुछ गांदी जी को इस बात से नाराज़गी हुई, क्योंकि गांदी जी तो ऐसे मंदिरों में कभी गए नहीं, तो गांदी जी ने कहा कि जिस मंदिर में तू गई है, क्या उसमें मेरे दलित भाई और हरीजन भाई भी जाकर के पूजा करते हैं, और अगर नहीं करते हैं, तो तू क्यों गई, तू भी तो एक दलित की ओरत है मैं भी दलित हूँ, मैं भी हरीजन हूँ, तो ऐसे ऐसी जगह जाने का क्या अधिकार है, जहां हमारे सब भाई नहीं जा सकें, और फिर गांधी जी ने तेन दिन का उपवास आत्मशुद्धी के लिए किया, किसलिए कि कस्तुर्वा जगनात्पुरी के मंदिर में धर्शन कर ही गई थी, अब इससे आप देखिए, एक बहर क्या हूँआ कि उनके आस्रम में एक सत्य देव परिवराजक, एक बहुत बड़े बहुत धर्शन के विद्वान, जिन्होंने अमेरिकन यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया, और बहुत सी किता में लिखी, वो भारत में आये, और उन्होंने इच्छा प्रगट की मात्मा गांदी से कि मैं तो आपके आस्रम में ही रह करके काम करना चाहता हूँ, जी, तो गांदी जी ने कहा कि बहुत अच्छा है, लेकिन आपको ये जो आपने केसरिया वस्तिर पहन रखे हैं, मतलब गेर हुए वस्तिर बहुत दों क ये छोड़ने पड़ेंगे, ये जो बगवा वस्तिर चादर है, छोड़ने पड़ेंगे, तो सत्य देव परिवराजक थोड़े से नाराज हुए, उन्होंने कहा कि ऐसा क्यों मैं तो सन्यासी हूँ, तो उन्होंने कहा कि सन्यासी तो आप हैं, लेकिन बगवा वस्तिरों मे अगर आप चादर में लंगोटी में रहोगे तो जो सेवा का काम है आपको लोग सेवा करने ही नहीं देंगे बलकि लोग आपकी सेवा करने लगेंगे तो सेवा कारे में बादा आएगी तो ये जो आपने जो वेश्बुसा है आप दूसरे कोई भी वस्त्र पहराओं, उससे कोई परिशानी नहीं है, लेकिन गेरवे वस्त्र आपको छोड़ने पड़ेंगे। तो गान्दी जी के लिए तो क्या था कि उनका धर्म प्रेम पर अधरित था। दीन, दुखी, ऐसा हाई का दुख निवारान करना, यही उनका धर्म था। अन्य था अगर ये बात नहीं होती तो वो भी अइंसावादी हो जाते, या तो मूपे पट्टी बांद करके, या जंगल में किसी गुफा में तफश्या करते। यह तो एक आपको बताओं प्रेम पराधारी धर्म, गांदी जी का असरम में एक बचड़ा वो तकलिफ में था। उसके कुछ ऐसी बहेंकर बीमारी थी कि वो उचल उचल के पढ़ रहा था। और इलाज उसका था नहीं। और वो पता नहीं कितने दिन तक तड़फता रहता। तो गांदी जी से यह सब देखा नहीं गया। तो उन्हों ने उस बचड़े को गोली मार के मरवा दिया। अब सारे हिंदुस्तान में फैल गई बात कि गांदी जी ने गोहत्या करी। यह आरोप लगाने वाले कौन होतों हैं। यह वो लोग होते हैं कि जिनके सामने गाय या बचड़ा कितने ही दिन तक तड़फता रहे। और वो उसको देखते रहेंगे। उसके कष्ट को दूर नहीं करेंगे। क्योंकि उससे हिंसा होती है। उसको अपनी मोत मरने देंगे बले ही वो मोत महनों बाद आए। तो वो तो एक लंबा कश्ट हो गया। तो गान्दी जी की जो अहिंसा थी वो प्रेम पराधरित थी। और यह मांदारी सत्यनिष्ठा गान्दी जी के आश्रम में कभी इनके बेटे आते पुत्र पोत्र आते बहीने आती तो भी उनको अपने खाने का बिल चुकाना पड़ता था। और जो काम है रोजाना का टोइलेट साफ वगरा का वो भी करना पड़ता था। और बड़े बड़े नेता अंतरास्टी नेता विद्वान लेखक जो उनसे मिलने आते थे। उनको भी टोइलेट साफ करने की डूटी करने पड़ती थी अगर वो गांदी जी से आस्रब में मिलने आते थे। और जब कस्तूरबा गांदी का देहांत हुआ तो साफ जो चिता सजाई गई तो कुछ लोगों ने का कि साफ हम चंदन की लकड़ी लेके आ रहे हैं। थोड़ी बहुत चंदन की लकड़ी भी डालेंगे। गांदी जी ने मना कर दिया। कि चंदन की लकड़ी तो मंदिरों में जो तिलक वगरा लगाते हैं चापा लगाते हैं वहीं तक ठीक है। और एक गरीब आदमी के चिता में चंदन की लकड़ी लगाना ठीक नहीं है। एक बार गांदी जी के आस्रब में शाम के टाइम एक छोटा से दीपक घीका दिया जल रहा था। गांदी जी ने प्रार्थन करने के बाद पूछा कि भाई ये घीका दिया कैसे जल रहा है। तो कस्तूर बेटी हुई थी उन्होंने का कि आज आपका जन्म दिन है। तो मैं ये छोटे से इस दीपक में गीका दिया जल रहा है। गांदी जी इस बात पर नाराज हुए। कि देश में करोड़ों को खाने के लिए घी और तेल नहीं मिलता। और तुम जो है जनम दिन पर गीका दिया जला रही हो। ये बहुत गलत है। और गांदी जी ने का कि मेरे साथ 50-60 साल रहने के बाद भी तुमने कुछ क्या यही सिखा है। कि गीका दिया जला जाए। गांदी जी क्या श्रम में एक बार पत्तल बनानी थी। तो काका कालेल कर जो एक बड़े लेखक भी है। वो पास के पेड़ से एक डाली तोड़ लाए पत्तों की। गांदी जी ने देखा कि यह तो पूरी डाली है। इसमें तो बीस पत्तल बन सकती है। तो गांदी जी ने का भाई, एक पत्तल की जरूरत थी। और तुम जैंड़ there, डाली तोड़ लाए। ये तो गलत काम है। हिंसा है। तुम ऐसा करो एक पत्ते निकाल लो और बाकी पत्तों को जब इन में गाड़ दो ताकि इसकी खाद बनेगी और जो डाली है उसको सुखाओ तो बाद में इंधन के काम आएगी यहां तक कि गांदी जी जो नेम की दातुन बनाते थे वो दातुन भी वो एक दिन काम में ले ली फिर गिले कपड़े में रख दी दूसरे दिन वहां से काट के फिर नई कूची बना के और फिर दातुन कर ली तो एक दातुन छोटी सी जो आठ दस इंज की होती है उसको भी गांदी जी पांच-छे दिन तक चलाती थे अब लोग बारत में क्या है कि आदर सत्कार सम्मान के लिए मालाएं पहनाते हैं तो गांदी जी उन मालाओं के धागे निकलवा लेते थे और बही ये कपड़ों की सिलाए में काम आएंगे और कोई कपड़ा फटेगा तो उसकी मरमत में काम आएंगे धागे और ये फूल हैं अब मुर्जा गए तो उनको जमीन में गाड़ दो ताकि इनसे कुछ उपजाओ खाद बने तो ऐसा जो उनका आहिंसा का और सत्य का विचार था ये सोचने की बात है गांदी जी जब चंपारण गए तो चंपारण में उस समय वो नेल की खेती खूब चल लगी थी तो कुछ अंग्रेज ठेकेदार थे जो नेल गुआते थे और किसान नेल होगाना चाहते नहीं थे तो एक अंग्रेज अफसर ने का जो रिटार्ड फोजी था कि ये कौन गांदी है अगर वो मेरे सामने आ जाए तो मैं उसकी गोली मार दूँ तो हो गांदी जी रात को करीब बारा एक बजे जब सब कुछ सुनसान हो जाता है तो उसके घर पहुँच गए और उससे कहा कि भाई देखो अभी तो कोई गवाई भी नहीं है कोई सबूत भी नहीं है तुम मेरे गोली मार सकते हो मैं इसलिए आया हूँ तो वो निल हाव वो अंग्रेज सर उनके पैरों में पड़ गया तो इस प्रकार से गांदी जी यह मानते थे कि निर्भय हुए बिना सत्य की रक्षा नहीं की जा सकती क्योंकि अगर आप भैवीत हैं तो सत्य से आप डरेंगे आप तो अपनी सुरक्षा चाहेंगे यह सब प्रसंग जो है गांदी जी के जीवन से मैंने इसलिए लिये हैं कि हमें यह एक विचार बने कि गांदी जी का सत्य क्या था गांदी जी रविंदनाथ ठाकुर टैगोर के शांती निकेतन में गए थे एक बार और टैगोर साहब उस दिनवां थे नहीं तो गांदी जी ने वहां होस्टल में जो रसोई थे खाना बनाते थे विद्यार्थियों के लिए और प्रोफेसरों के लिए उनकी छुट्टी कर दी और गांदी जी ने का कि भाई यह खाना आपको ही पकाना चाहिए क्योंकि जो खाएगा वो पकाएगा पिर वो प्रियोग कुछ दिनों चला उसके बाद पिर गर्वी की छुट्टियां आ गई आगे क्या हुआ वो मादे हुआई देशा ही ने उसके बारे में कुछ लिखा नहीं है तो ऐसे कर्मियोगी एक बार दक्षिन एफरिका में एक पठान ने गांदी जी पर हमला कर दिया गला दबा दिया गांदी जी का चेहरा नीला हो गया और पता ने किस कोई आया और वो छोड़ दिया बच गए गांदी जी कुछ दिनों बात की बात है कुछ दिनों बात की बात है कि वो पठान किसी को कह रहा था गांदी जी को नहीं कह रहा था किसी को कह रहा था कि अगर मुझे अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होता, तो मैं छोगुना पैसा कमा सकता था, लेकिन मुझे आती नहीं है अंग्रेजी, गांदी जी ने सुन लिया वो, तो गांदी जी ने बहार आके का कि भई अंग्रेजी तो मैं सिखा दूँगा तुमको, तो पठान ने कहा कि मेरा गाओं तो आठ किलोमेटर दूर है तो कौन आपके पास रोज आएगा और रोज वापिस जाएगा तो आपको ताज़ूब होगा कि महत्मा गांदी खुद उसके यहाँ दो महीने तक आठ किलोमेटर जाते थे अंग्रेजी पढ़ा कर वापिस आते थे और यह वही पठात था जिसने गांदी जी पर हमला किया था तो यह सारी बाते हैं मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ आपके सुरोताओं को कि गांदी जी का वो फिर से मूल्यांकन करें और जो कुछ भी उनके खिलाफ परचार चलता रहता है वो उसको समझें और और सारी जो पूर्वा ग्रे हैं गांदी जी के पृति उससे छुटकर आप आएं तो एक बार की बात और है यह बात है जनवरी 1947 की मृत्यू के एक साल पहले किसी ने गुस्वे में आकर के गांदी जी का गला दबाया उनके प्रार्थनास्थल पर और गांदी जी का फिर वो ही हाल हो गया कून का दोरा चेरा नीला हो गया लेकिन गांदी जी मुस्कराते रहे और उनकी मुस्कराहट को देख करके उस व्यक्ति वो व्यक्ति उनके पेरों में पड़ गया और अंत में मैं यह कहना चाहता हूँ कि जब उनका लंबा उपवास चला साम परदाएकता के खिलाफ उनका विचार था कि यहां से शांती स्थापित होने के बाद मैं पाकिस्तान जाऊँगा और वहां भी मैं हिंसा को बंद करूँगा करवा हूँगा कोशिश करूँगा उनकी किड्निया खराब हो गई थी क्योंकि उपवास में उन्होंने पानी पीना बंद कर दिया तो पेशाब भी बंद हो गया पाकिस्तान के हाई कमिशनर राजदूत प्रार्थना सवा में स्वैम आए पैदल आए और उन्होंने लिखकर के पाकिस्तान सरकार की तरफ से ये दिया कि पाकिस्तान सरकार एक भी व्यक्ति की केपरती हिंसा नहीं होने देगी और दिल्ली में एक लाख लोग इकट्थे हो करके उन्होंने ये कहा कि हम भविश्य में हत्यार तो क्या बात है लाठी भी नहीं उठाएंगे तब गांदी जी ने अपना उपवास तोड़ा हाला कि उसके पांच-छे दिन बाद उनकी गोली लग गई तो ऐसे थे गांदी जी जो सत्य के लिए जीवन भर अनवरत निरंतर यात्रा करते रहे और ऐसे महापुरुष हो थे दन्यवाद दन्यवाद आज की वारता को यह विराम देते हैं दन्यवाद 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 झाल